फिल्म जगत के सबसे प्रतिष्ठित award Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 जो है दोस्तों, ये भी हाल ही में दिए गए हैं। इनका जो आयोजन है ये 20 फरवरी 2023 को मुंबई में किया गया है। तो इस टॉपिक से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम इस वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है, क्योंकि इस टॉपिक से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर ही देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं वीडियो लेक्चर की और बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। पहला हमारा क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 में फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया गया? दोस्तों, फिल्म ऑफ द ईयर का जो अवार्ड है ये दिया गया है ट्रिपल आर मूवी के लिए। इसी को आर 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 मूवी भी कहा गया। C option is the right answer. ये जो मूवी है इसके निर्देशक कौन है, यानी कि डायरेक्टर, तो ये हैं एस एस राजामौली। कौन है? एस एस राजामौली जो है ये ट्रिपल आर मूवी के डायरेक्टर हैं। इनका भी नाम आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो Dada Saheb Phalke international film festival award जो है 2023 में हुए हैं। हम इसको बार बार नहीं कहेंगे, हम सिर्फ चर्चा करेंगे सीधे सीधे पुरस्कार की। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो अवार्ड है ये दिया गया है द कश्मीर फाइल्स मूवी के लिए। बहुत ही ज़्यादा चर्चा में ये मूवी रही है। और दोस्तों ये जो मूवी है द कश्मीर फाइल्स, इसके डायरेक्टर कौन है? तो ये हैं विवेक अग्निहोत्री। कौन है? विवेक अग्निहोत्री जो है वो इस मूवी के डायरेक्टर भी हैं और राइटर भी हैं और इस मूवी को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। इससे प्रीवियस हमने यहाँ पर बात की थी कि फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया गया, तो ये ट्रिपल आर मूवी के लिए दिया गया है। दोनों क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? तो दोस्तों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी कि बेस्ट एक्टर की बात हो रही है, ये दिया गया है रणबीर कपूर के लिए। B option is the right answer. जो रणबीर कपूर हैं उनके लिए उनकी मूवी जो ब्रह्मास्त्र है इसके लिए ये जो अवार्ड है ये दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है, इमेज देखकर ही आप पहचान गए होंगे ये किसे दिया गया, तो आलिया भट्ट के लिए। B option is the right answer. जो आलिया भट्ट हैं उनके लिए इनकी मूवी है गंगूबाई काठियावाड़ी, इस फिल्म के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों जिस प्रकार से हम यहाँ पर टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स को पढ़ रहे हैं, उसी प्रकार से अगर आप 2022 के पूरे करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं या फिर टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं तो आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। हमारे चैनल की करंट अफेयर्स की e-book जो है ये लॉन्च हो चुकी है। फर्स्ट e-book आपके लिए वार्षिकी करंट अफेयर्स की है। इसमें आपके लिए जनवरी 2022 से फरवरी 2023 यानी अब तक का करंट अफेयर्स दिया जा रहा है। इसी प्रकार से अगर आप पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी दूसरी वाली e-book को बाय कर सकते हैं। इसमें आपके लिए जनवरी 2021 21 से फरवरी 2023 तक का करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। दोनों ई बुक की जो लिंक है वो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए मिल जाएगी। जो ई बुक हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। बिल्कुल टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स जो हैं उनको विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में और फुल डिटेल में यहाँ पर आप सभी के लिए दिया गया है। तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में कहीं से भी क्रिएट होंगे, हर क्वेश्चन का आंसर आपको पता होगा। चलिए दोस्तों, अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर अवार्ड किसे दिया गया है? तो क्रिटिक्स जो श्रेणी है इसमें बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड है ये दिया गया है वरुण धवन के लिए। किस मूवी के लिए दिया गया? तो इनकी फिल्म है भेड़िया, उसी के लिए इनको ये जो अवार्ड है क्रिटिक्स श्रेणी का बेस्ट एक्टर अवार्ड ये प्रदान किया गया है। इसी में हम बात करेंगे कि क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड किसे दिया गया है, तो ये जो अवार्ड है ये दिया गया है विद्या बालन के लिए। D option is the right answer. जो विद्या बालन है उनके लिए जलसा फिल्म के लिए ये अवार्ड प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला है? ये दिया गया है आर बाल्की के लिए। जो आर बाल्की हैं इनकी फेमस फिल्म है Chup, revenge of the artist, इसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। Next question, Dada Saheb Phalke award 2023 किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है दोस्तों अभिनेत्री रेखा के लिए। C option is the right answer. 2023 का दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है ये रेखा जी के लिए दिया गया है। इससे पहले की अगर हम बात करते हैं 2022 का दादा साहब फाल्के अवार्ड किसे दिया गया था? तो ये दिया गया था अभिनेत्री आशा पारेख के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है DPIFF award 2023 में सहायक भूमिका में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया? यानी कि सपोर्टिंग एक्टर की यहाँ पर बात हो रही है। ये जो अवार्ड है मनीष पॉल के लिए दिया गया है। C option is the right answer. जो मनीष पॉल है उनके लिए ये जो अवार्ड है जुग जुग जियो मूवी के लिए दिया गया है। चलिए दोस्तों, यहाँ पर अब हम Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 में जो दिए गए हैं उनको एक एक करके देख लेते हैं। जितने क्वेश्चन हमने अभी तक पढ़े हैं उन सभी का एक क्विक रिवीजन होगा और इसी के आगे जो अवार्ड हैं उनको भी हम इसी सीरीज में ही डिस्कस कर लेंगे। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? द कश्मीर फाइल्स मूवी के लिए। फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ट्रिपल आर मूवी के लिए दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार रणबीर कपूर के लिए दिया गया ब्रह्मास्त्र मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये आलिया भट्ट के लिए दिया गया है गंगूबाई काठियावाड़ी मूवी के लिए। क्रिटिक्स श्रेणी में बेस्ट एक्टर का अवार्ड वरुण धवन के लिए भेड़िया मूवी के लिए दिया गया। क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का जो अवार्ड है ये विद्या बालन के लिए दिया गया जलसा मूवी के लिए। यहीं पर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड जो है ये किसे दिया गया? तो आर बाल्की के लिए दिया गया है और चुप मूवी के लिए दिया गया है। यहीं पर हम बात कर लेते हैं कि सहायक भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया है मनीष पॉल के लिए जुग जुग जियो मूवी के लिए। प्लेबैक सिंगर मेल का अवार्ड किसे दिया गया? तो सचेत टंडन के लिए दिया गया मैया मैनू माया मैनू जो गाना है जर्सी मूवी का ये सॉन्ग है, इसके लिए इनको ये अवार्ड प्रदान किया गया है। और वहीं पर फीमेल प्लेबैक सिंगर का जो अवार्ड है ये नीति मोहन के लिए दिया गया है। गंगूबाई काठियावाड़ी मूवी का गाना है मेरी जान, इसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। अब चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि फिल्म में उत्कृष्ट योगदान के लिए दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो ये दिया गया है अभिनेत्री रेखा के लिए। या फिर आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दादा साहब फाल्के अवार्ड 2023 किसे दिया गया है, तो आपका आंसर होगा अभिनेत्री रेखा के लिए। वहीं पर बात करें कि संगीत में उत्कृष्ट योगदान के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया, तो ये हरिहरन के लिए दिया गया है। बेस्ट सिनेमेटोग्राफर का जो अवार्ड है ये पी एस विनोद के लिए दिया गया है विक्रम वेधा मूवी के लिए। मोस्ट प्रॉमिसिंग एक्टर का जो अवार्ड है ये कांतारा मूवी के लिए दिया गया है ऋषभ शेट्टी के लिए। वहीं पर हम बात करते हैं कि सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज का अवार्ड किसे दिया गया, तो एक हिंदी वेब सीरीज है Rudra the age of darkness, इसके लिए दिया गया है। और मोस्ट वर्सटाइल एक्टर का जो अवार्ड है ये द कश्मीर फाइल्स मूवी के लिए अनुपम खेर के लिए दिया गया है। श्रेष्ठ टेलीविज़न सीरीज़ की बात करते हैं तो अनुपमा के लिए दिया गया है। टेलीविज़न सीरीज़ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया, तो जैम इमाम के लिए दिया गया फना इश्क में मरजावा के लिए। और वहीं पर टेलीविज़न सीरीज़ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये तेजस्वी प्रकाश के लिए दिया गया है नागिन के लिए। चलिए दोस्तों अब दादा साहब फाल्के पुरस्कार से बनने वाले कुछ बेसिक से क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, उनको हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया है कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किए गए थे, तो इनको स्थापित किया गया था 1969 में। D option is the right answer. Next question है दादा साहब फाल्के अवार्ड किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, तो सभी इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं। वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में अपना आंसर लगाएं। दादा साहब फाल्के अवार्ड ये किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, तो ये जो अवार्ड है ये भारतीय सिनेमा के विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिए जाते हैं। बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये जो अवार्ड है ये फिल्म जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम दादा साहब फाल्के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया था? प्रथम दादा साहब फाल्के अवार्ड, सभी इसका आंसर जानते होंगे, जल्दी से अपना आंसर लगाएं। ये जो अवार्ड है ये दिया गया था देविका रानी के लिए। कब दिया गया था? तो 1969 में जब इनकी स्थापना की गई थी और प्रथम अवार्ड जो है ये देविका रानी को दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरणोपरांत दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति कौन है?
तो ये थे दोस्तों पृथ्वीराज कपूर। बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादा साहब फाल्के का जन्म कब हुआ था? दादा साहब फाल्के इनका जो जन्म है ये 30 अप्रैल 1870 को महाराष्ट्र के नासिक में एक मराठी परिवार में हुआ था। ए ऑप्शन जो है ये बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इनका जो जन्म है कहाँ पर हुआ? महाराष्ट्र के नासिक में। इसके बाद ये जर्मनी चले गए और जर्मन में इन्होंने फिल्म बनाने की ट्रेनिंग ली। ट्रेनिंग लेने के बाद दोस्तों ये भारत वापस आए और इन्होंने भारत में फिल्म बनाने का सिलसिला जो है ये शुरू किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है, भारत की पहली साइलेंट फिल्म यानी कि मूक फिल्म का नाम क्या था? दोस्तों भारत की पहली साइलेंट फिल्म जो है इसका नाम था Raja Harishchandra. A option is the right answer. ये जो मूवी है कब आई थी? तो 1913 में इसको लॉन्च किया गया था और राजा हरिश्चंद्र जो है ये भारत की पहली मूक फिल्म है। अब यहीं पर क्वेश्चन आपसे अगर पूछा जाता है कि भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी, तो आपका आंसर होगा आलम आरा। जो आलम आरा है ये भारत की पहली बोलती फिल्म थी और ये कब रिलीज़ हुई थी? तो ये 1931 में रिलीज़ हुई थी। दोनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट होते हैं और इनमें आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। चलिए दोस्तों हम फिर से आपको बता देते हैं हमारी e-book जो है इनकी जो लिंक है ये आपको कहाँ पर मिलेगी, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन दोनों e-book की आपके लिए लिंक मिल जाएगी। और अगर आपको e-book को बाय करने में कोई भी दिक्कत परेशानी होती है तो वहीं पर आपके लिए एक WhatsApp number प्रोवाइड किया गया है, उस WhatsApp number पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहीं पर हम आपको बता दें कि हमारी साइंस की e-book भी लॉन्च हो चुकी है, उसकी लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए अब नेक्स्ट एंड लास्ट आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया है कि रक्षा मंत्रालय ने थल सेना का नया उप प्रमुख किसे नियुक्त किया है। चार ऑप्शन आपके लिए दिए गए हैं। अगर आपने इनको देखा है तो इमेज से भी आप इनको पहचान सकते हैं कि थल सेना के नए उप प्रमुख कौन बन गए हैं। इसका आंसर आपको कहाँ पर देना है, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से इसको लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर न्यू स्टूडेंट हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार के मोर इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोज़ के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और अभी आपको स्क्रीन पर तीन मोस्ट यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियो को भी देख लें। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।